हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। NEW TEACHERS RECRUITMENT 2024 APS military station Hisar से vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की vacancy है। काफ़ी अच्छी vacancy रहने वाली है। सैलरी जो है 35,000 से लेकर 56,000 तक रहेगी। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलेंगे और सारी चीजें समझेंगे। इस vacancy में जो है 26 अप्रैल last date रहेगी। पोस्ट है हेडमिस्ट्रेस की, जिसमें एक vacancy है। ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट आप किसी स्ट्रीम में हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में, साथ में बीएड आपकी होनी चाहिए या एलिमेंट्री एजुकेशन या एनटीटी। लेकिन तीन साल का अनुभव भी जो है इसमें ज़रूरी है किसी भी मिडिल स्कूल या हाई स्कूल में, या फिर इसी पोस्ट पर आपने पाँच साल तक काम किया है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। पचपन वर्ष तक के कैंडिडेट हेडमिस्ट्रेस के लिए आवेदन कर सकते हैं। प्री प्राइमरी टीचर्स में 36 vacancy, जिसमें ग्रेजुएट के साथ में बीएड वाले भी एलिजिबल हैं, डीएलएड वाले भी यहाँ पर योग्य रहेंगे और एनटीटी टीचर्स भी योग्य रहेंगे, एनटीटी पास कैंडिडेट भी योग्य रहेंगे। पचास प्रतिशत मार्क्स आपके इसमें होने चाहिए। जो भी फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो 25 से लेकर 40 वर्ष उम्र रहेगी, जिनके पास अनुभव है पांच साल का, तो 55 वर्ष जो है अनुभव रहने वाली है। ठीक है, तो जो भी अनुभव रहेगा वो आपने जितनी साल आपके पास अनुभव है उसी के अकॉर्डिंग जो है आपकी उम्र रहेगी हर पांच साल आगे तक। IT teachers में जो दो vacancy हैं, ग्रेजुएट कंप्यूटर में या IT में, या फिर ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम से और साथ में आपने जो कोर्स किया है पीजीडीसीए, तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। 25 टू 40 ईयर एज रहने वाली है, ठीक है, फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर के लिए डिप्लोमा या graduation in drawing and painting, fine art बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। म्यूजिक एंड डांस टीचर के लिए भी जो है डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएशन इन म्यूजिक या डांस में। फोनेटिक टीचर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएट इंग्लिश में चाहिए, साथ में बीएड या डीएलएड या एनटीटी वाले अप्लाई कर सकते हैं। अभी कोई ऐसी जो पोस्ट है जैसे कि प्राइमरी की है, फोनेटिक टीचर की है, तो आप देखें यहाँ पर एनटीटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें जो है डिग्री या डिप्लोमा फोनेटिक्स में चाहिए और उम्र तो सभी में समान है। योगा टीचर के लिए जो है ग्रेजुएट इन एनी सब्जेक्ट, किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन हो और एक साल का डिप्लोमा आपके पास है योगा में, तो आवेदन करें दो vacancy के लिए। LDT, LDC lower division clerk, चार vacancy है जिसमें ग्रेजुएशन दस साल आपने जो है क्लर्क के रूप में अगर काम किया है एक्स सर्विसमैन के लिए, या फिर कोई ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन है जिसका और कंप्यूटर की जानकारी है, तो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करें। एमएस ऑफिस की जो है नॉलेज होनी चाहिए।
उसके बाद जो है eighth pass candidate group D maid आया के लिए आवेदन करें। vacancy इसमें 32 है। उम्र इसमें जो है 45 ईयर है। ग्रुप डी गार्डनर के लिए भी जो है उम्र 25 टू 45 ईयर है। सफाई कर्मचारी के लिए भी यही है। और इसमें जो है experience holder in same category. Last date जो है एप्लीकेशन फॉर्म की 26 अप्रैल 2024 है। vacancy का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है army public school military station Hisar, और सभी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर आवेदन करने के योग्य रहेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएँगे, लेटेस्ट news में ही आप लोगों को नोटिफिकेशन, साथ में टीचिंग स्टाफ और नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए अलग-अलग जो है एप्लीकेशन फॉर्म मिलेंगे। ये नॉन टीचिंग स्टाफ का रहेगा और ये टीचिंग स्टाफ का रहेगा, ठीक है। तो इसे आप लोगों को डाउनलोड करके फिल करना है। उसके बाद देखते हैं क्या लिखा है। Army public school Hisar Haryana से है ये vacancy. तो ये जो है fixed term and ad hoc basis पर है ये vacancy, ठीक है, ये ध्यान में रखिए। इंटरव्यू रहेगा मई जून, मई या जून में जो है आपका इंटरव्यू रहेगा। एग्जाम नहीं होगा, इसका मतलब एग्जाम इसमें नहीं कंडक्ट करवा रहे हैं, केवल इंटरव्यू। last date जो है 26 अप्रैल 2024 रहेगी। कैसे अप्लाई करना है तो सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आएँगे, APS Hisar, army public school military station Hisar, Haryana में है ये स्कूल। और इसमें करियर सेक्शन यहाँ पर भी जा सकते हैं, नहीं तो आप लेटेस्ट news इसमें आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी मिलेगा और टीचर एप्लीकेशन फॉर्म भी मिलेगा, नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए भी मिलेगा, ठीक है। टीचिंग स्टाफ का जो है ये रहा और नॉन टीचिंग स्टाफ का ये रहा। उसके बाद क्या करना है, रजिस्टर पोस्ट या स्कूल जाकर भी जो है सबमिट करवा सकते हैं application form. Application form download करना है, फिल करना है और अपने जितने भी एजुकेशनल सर्टिफिकेट हैं उनकी फोटोकॉपी लेनी है, उसमें लगा देनी है साथ में और भेज देना है, ठीक है। बाय हैंड भी जो है आप पहुंचा सकते हैं। डिमांड ड्राफ्ट स्कूल के नाम का बनवाना है, army public school Hisar. Courier या ईमेल बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ये ध्यान में रखें। रजिस्टर पोस्ट कर सकते हैं जो भी दूर के कैंडिडेट हैं। The candidate for pre primary teacher who has qualified as BEd and not DLED would have to undergo a 6 month bridge course. अभी इन्होंने कहा है कि प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जो भी कैंडिडेट बीएड पास हैं, जिनके पास बीएड है, लेकिन उनको 6 महीने का जो है ब्रिज कोर्स करना होगा एलिमेंट्री एजुकेशन में, ठीक है। और 2 साल के अंदर जो है ये बता रहे हैं।
तो ये काफ़ी अच्छी जो है vacancy रहती है आर्मी पब्लिक स्कूल की, और ये जो है फिक्स्ड टर्म और एडोक बेसिस पर है, ठीक है। और मई जून में जो है इंटरव्यू रहेगा, एग्जाम नहीं होगा। फीस भी ज़्यादा नहीं है, मात्र सौ रुपये ही फीस है। जो भी आवेदन करने के इच्छुक हैं, स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.